मेरे छोटे छोटे बच्चे थे। मुझे कोई नौकरी नहीं मिल रही थी, इसलिए मैं मजबूर होकर मर्द का भेष बदलकर ड्राइवर की नौकरी करने लगी। मेरे मालिक बहुत अच्छे थे, रोज़ मुझसे रास्ते भर बातें करते जाते हैं। एक दिन उन्होंने बातों बातों में मुझे बताया कि वो एक लड़की से प्यार करते हैं। मैंने कहा, ये तो बहुत अच्छी बात है, आप इतने जवान और खूबसूरत और अमीर हैं, आपसे तो कोई भी लड़की शादी करने को तैयार हो जाएगी। लेकिन मेरे कदमों तले से ज़मीन निकल गई जब उन्होंने मेरी ही तस्वीर। मेरा नाम मालती है। मेरे माँ बाप की मैं इकलौती बेटी हूँ। मुझे पढ़ने लिखने का कोई ख़ास शौक़ नहीं था, इसलिए बारहवीं के बाद पढ़ाई को छोड़ दिया। मेरा ताल्लुक़ एक खाते पीते ख़ानदान से था। मेरे पिता के दो भाई और एक बहन थे। वो उनमें जायदाद को लेकर हमेशा झगड़ा होता था। मेरे पिता सारा दिन अदालतों के धक्के खाते थे, क्योंकि मेरे चाचा और बड़े बाबा दोनों हमारे हिस्से की प्रॉपर्टी हड़पना चाहते थे। मेरे वक्त कुछ इसी तरह गुजर रहे थे कि मुझे खबर मिली कि मेरी सबसे अच्छी दोस्त ममता की शादी है। ममता एक अमीर घर की बेटी थी। उसने मुझे अपने हल्दी के फंक्शन में स्पेशली इनवाइट किया था। उसी का फंक्शन ख़त्म करके घर आते वक्त काफ़ी रात हो गई थी कि रास्ते में एक तेज़ रफ्तार से गुजरती हुई गाड़ी मेरे पास रुकी और किसी ने मेरे मुंह पर कपड़ा रखा और मैं बेहोश हो गई। मेरी आंखें खुली तो अपने आप को एक तहखाने में पाया, जहां पहले ही कुछ लड़कियां मौजूद थी। यहाँ पर छोटे छोटे बच्चे भी थे, कैद थे और कुछ जवान लड़कियां भी थीं जिनसे क्लब में डांस करवाया जाता था और कुछ को तो कोठा पर भेज दिया जाता था। पुलिस ने इस गैंग के साथ मिली हुई थी। इनमें से एक लड़का मुझे देखकर मुस्कुराया। उसे देखकर मुझे बहुत गुस्सा आया और वो मुझे घूरता ही जा रहा था। मैं घबराकर एक लड़की का हाथ पकड़ लिया था और सोच रही थी कि किसी न किसी तरह हमें यहाँ से निकलना होगा। मुझे अपने साथ अपने माँ बाप की भी फिक्र हो रही थी। मेरे बिना उनका तो रो रो कर बुरा हाल हुआ होगा। तभी लड़कियां रो रही थी और बच्चे भी बिलख बिलख कर रो रहे थे। मैं एक बच्चे के पास बैठ गई। वो बच्चा मुझे बहुत ही प्यारा लगा। उस बच्चे पर बहुत तरस आया। उसे देखकर लग रहा था कि वो एक वो गुस्से से ज़मीन को खोल रहा है, सोच रहा है कि जैसे तैसे मुझे यहाँ से निकलने का रास्ता मिल जाए। मैं उसके सर पर हाथ फेरा और कहा, तुम इन जालिमों के हाथ में कहाँ से आ गए? मेरे सवाल करते ही वो बच्चा रोने लगा। तभी कुछ लोग वहाँ पर आए, सभी को भेड़ बकरियाँ की तरह मारने पीटने लगे और मारते हुए कह रहे थे कि चलो तुम लोगों को कहीं और शिफ्ट करना है। यहाँ पर तकरीबन पचास लोग को कहीं और शिफ्ट होना था। इस अंधेरे खाने में सूरज को देखे बहुत दिन हो गए थे। कुछ पता नहीं था कि कब सुबह होती और कब शाम। यहाँ पर मौजूद कुछ लोगों से ड्रग सप्लाई का काम भी लिया जाने लगा था। अब मुझे इस दिन का डर था जिस दिन ये लोग मुझे भी इस घिनौने काम में लगवा देते। हम लोग जिससे डरते हैं हमारे साथ वही होता है। अब ये लोग यहाँ पर मौजूद सभी लोगों को नशे का आदी कर रहे थे। एक दिन मुझे भी एक दूसरे कमरे में ले गए। यहाँ पर मौजूद एक लड़के ने मुझे एक इंजेक्शन दिया। अब रोज़ यही होता और कब मैं इन नशों में नशों की आदी हो गई मुझे पता नहीं चला। और जो लड़का इंजेक्शन देता उसके पास जाने लगी और उसे अपने मन की सारी बातें शेयर करती और खूब रोती कि ये हादसा होने के बाद मेरे माँ बाप जीते जी मर गए होंगे। पता नहीं लोगों ने मेरे माँ बाप को क्या क्या सुनाया होगा। इस लड़के ने मुझे वादा किया कि एक ना एक दिन तुम्हें मैं यहाँ से निकल निकलवा कर दूँगा। लेकिन इससे पहले किसी ने उस लड़के को पुलिस के हवाले कर दिया। कहते हैं ख़राब वक्त गुजर ही जाता है, लेकिन जिस पर गुजर रही हो उसे ही पता चलता है कि वक्त कैसे गुजरा। एक रोज़ हम लोगों की निगरानी पर जिस आदमी को रखा गया था, अचानक उसे चक्कर आ गई और वो बेहोश होकर गिर गया। हम सब मौका पाकर वहाँ से भाग निकले। यकीन करिए उस दिन हमें पता चला था कि आज़ादी क्या होती है। अपने जान सबको प्यारी होती है। हम सब अंधाधुंध भाग रहे थे। कुछ लोगों को गोली लग गई, कुछ लोग भाग दौड़ में ज़ख्मी हो गए थे। मैं इतने ज़ोर से ज़मीन पर गिरी थी कि मेरा बाजू टूट गया था। लेकिन इस वक्त इस तकलीफ़ से ज़्यादा यही सोचती कि कुछ भी करके यहाँ से भाग जाऊँ, नहीं तो सारी ज़िंदगी इनकी कैद में रह जाऊँगी। ये एक सुनसान रास्ता था, इसके पास एक जंगल था। मैं उस जंगल में घुस गई थी और बड़ी मुश्किल से जान बचाकर वहाँ से निकल गई। रात बहुत हो चुकी थी। सड़क पर आती जाती गाड़ियों को रोकने की कोशिश की, लेकिन रात के वक्त कोई भी लिफ्ट देने को तैयार नहीं था।
मैंने पैदल वहाँ से चलना शुरू किया, लेकिन दो दिन से भूख और कुछ नशे की आदत की वजह से मेरा चलना मुश्किल हो गया था। कुछ दूर भागने के बाद जब आँख खुली तो खुद को एक हॉस्पिटल में पाया। मेरे पास एक डॉक्टर और दो पुलिस वाले खड़े थे। मुझे होश में आते ही पुलिस वाले मुझे पूछताछ करने लगे थे। मैं घबरा गई थी कि दोबारा उसी में फंस ना जाऊँ, इसलिए मुकर जाना बेहतर समझा। लोगों ने मेरे घर का एड्रेस लिया और मैंने देखा मेरी माँ मेरे सामने खड़ी थी। मुझे देखते ही वो चीखने लगी थी। लोगों ने बताया कि मेरी माँ आज पाँच महीने के बाद बात की थी। जब मैं अगवा हो गई तो लोगों ने मेरे माँ बाप को ताने मारना शुरू कर दिया। इसलिए मेरे पिता ये सब बर्दाश्त नहीं कर पाए और फिर एक दिन वो ये दुनिया छोड़कर चल बसे। मेरी माँ बेटी और पति के गम में दिमागी तौर पर से बीमार हो गई थी और आज जब वो मुझे देखी तो चीख चीख कर रोने लगी। दो दिन अस्पताल में रहने के बाद जब मैं घर आई तो पता चला कि ये समाज लड़कियों के घर से भागने तो याद रखता है, लेकिन किसने अगवा कर लिया ये नहीं देखता। हर किसी ने अपने अपने सोच के मुताबिक राय दे देते हैं और दूसरों पर बातें करना शुरू कर देते हैं। मेरे घर आते ही आस पड़ोस लोग मेरे घर पर इकट्ठा हो गए और मुझसे सवालों की बारिश होने लगी। वो लड़का कौन है जिसके साथ तुम भाग गई थी? माँ बाप के बारे में तुमने ज़रा भी नहीं सोचा। तुम्हारी वजह से तुम्हारा बाप ये दुनिया छोड़कर चला गया। मैंने अपनी सफाई देनी चाहिए, लेकिन किसी ने मेरी एक नहीं सुनी, इसलिए मैंने चुप रही। लोगों ने मेरी माँ से कहा, अगर तुम अपनी बदचलन बेटी को घर पर रखा तो तुम्हें समाज से बाहर निकाल दिया जाएगा। मेरी माँ ने सब लोगों की बातें सुनी और खामोश रही, क्योंकि हमारी कोई सुनने वाला नहीं था। इसलिए उन्होंने उसी वक्त मेरा हाथ पकड़ा और घर छोड़कर शहर चली आई। शहर में मेरी माँ की एक पुरानी सहेली रहती थी। रात के बारह बजे हम उनके घर पहुँचे। अचानक हमें अपने घर देखकर मेरी माँ की सहेली सुनीता आंटी घबरा गई। उन्होंने हमें घर के अंदर आने को कहा और एक कमरे में बैठाया। अभी हम सब बातें ही कर रहे थे, तभी मैंने देखा सुनीता आंटी का एक बेटा था जो पागल था। वो मेरे साथ खेलने की जिद करने लगा। सुनीता आंटी के बेटे अमर की उम्र लगभग बाईस साल थी, लेकिन वो बच्चों की तरह बिहेव करता था। उसकी माँ ने मुझे कहा, बेटी उसकी बात मान लो, नहीं तो ये हमें परेशान कर देगा।